हाय फ्रेंड्स, अगर आप हमारे वीडियो को सबसे पहले देखना चाहते हैं तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं।
संबित पात्रा के बाद अब तमिलनाडु के मंत्री ने कहा, मोदी हमारे डैडी है, देश के डैडी है। एक न्यूज चैनल के कार्यक्रम में बीजेपी प्रवक्ता संबित पात्रा ने कन्हैया कुमार से बहस करते हुए पीएम Modi को सबका पिता बताया था। इस बात को गुजरे कई महीने हो गए, मगर तमिलनाडु सरकार के डेयरी विकास मंत्री के टी राजेंद्र बालाजी ने पात्रा की बात को सीरियसली ले लिया और आज मीडिया से बात करते हुए पीएम Modi को पिता सम्मान बता दिया। बालाजी ने कहा, मोदी हमारे डैडी है, इंडिया के डैडी है, हम उनके नेतृत्व को स्वीकार करते हैं। मंत्री बालाजी ने कहा कि अम्मा यानी जयललिता के निधन के बाद पीएम Modi एआईडीएमके को मदद करने और रास्ता दिखाने आगे आए। इस बयान की सबसे खतरनाक बात यह है कि ये एक जिम्मेदार व्यक्ति कह रहा है जो एक ऐसे पद पर है जिसके जवाबदेही जनता से है, ना कि प्रधानमंत्री Modi से। अब मंत्री ने ये बात भले ही पत्रकारों के उस सवाल से निकल आई जिसमें उनसे सवाल किया गया था कि जब जयललिता ने बीजेपी से गठबंधन नहीं किया तो मौजूदा एआईएडीएमके नेतृत्व इस तरह का गठबंधन कैसे कर रहा है। इस सवाल के जवाब में मंत्री के टी राजेंद्र ने कहा कि अम्मा का फैसला अलग था, लेकिन अम्मा जैसी बड़ी शख्सियत की गैर मौजूदगी में मोदी हमारे डैडी है, इंडिया के डैडी हैं। ये एक शर्मनाक बयान है जब राज्य का मंत्री प्रधानमंत्री को देश का पिता घोषित कर रहा है। आप पीएम Modi की तारीफ कर सकते थे, उनकी आलोचना भी कर सकते हैं, मगर उनकी पूजा करना और उन्हें पिता घोषित कर देना कहीं से भी सही नहीं है। ठीक वैसे ही आलोचना की आड़ में पीएम Modi को गाली देना भी गलत है।
Mind The News रूम की report. Thank you for watching our video. अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक ज़रूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।